Hello everyone, welcome to my channel. So guys, आज हम कन्फर्मेशन का जो टॉपिक है conformational analysis of cyclohexane and Decalins का जो टॉपिक है इस कंप्लीट करेंगे। मोस्ट टाइम टॉपिक है गाइस, हमेशा एग्जाम में आते रहते हैं, तो आपको अच्छे से कंप्लीट करके जाना है। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं एमएससी से related Hindi English mix notes provide करते रहती हूँ। और अगर आपको एमएससी फर्स्ट सेम के नोट्स परचेस करने हैं तो आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर शेयर कर दूँगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो कन्फर्मेशन होता क्या है उसके बारे में देखेंगे। तो क्या कह रहा है, ये कार्बन एटम जो एक दूसरों से एकल बंध द्वारा जुड़े होते हैं, ठीक है। ऐसे एटम जो क्या होता है, सिंगल बॉन्ड के साथ जुड़े हुए होते हैं, वह अपने अक्ष यानी एक्सिस के चारों ओर स्वतंत्रता पूर्वक घूम सकते हैं। और क्या होता है, ये जो, जो एटम होते हैं वो क्या होते हैं, अपने एक्सिस पर जो होते हैं स्वतंत्र पूर्वक स्पिन कर सकते हैं, ठीक है। अब कह रहा है कि कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड में फ्री रेडिकल की धारणा यह प्रदर्शित करती है कि एक मॉलिक्यूल के एटम के आंतरिक में असंख्य व्यवस्था हो सकती है, ठीक है। क्या कह रहा है कि जो कार्बन कार्बन जो सिंगल बॉन्ड में फ्री रेडिकल की धारणा प्रदर्शित रहती है, ठीक है, वो फ्री रेडिकल रहते हैं। लेकिन क्या कह रहा है कि मॉलिक्यूल के एटम के आंतरिक में जो असंख्य असंख्य व्यवस्थाएं हो सकती है, ठीक है। मतलब यहाँ पर जो है को इसकी जो व्यवस्था होती है वो निर्धारित नहीं होती, तो ये एक दूसरे पर अध्यारोपित होती है और ये घूर्णन द्वारा उत्पन्न होती है, ठीक है। आंतरिक में मॉलिक्यूल के एटम में इन भिन्न भिन्न व्यवस्था को संविन्यासित शेल समूह या समरूप कहते हैं, ठीक है। अब इनका जो हो, जिनकी जो व्यवस्था होती है वो भिन्न भिन्न होती है, ठीक है, एक निर्धारित व्यवस्था नहीं होती, तो आप इसको क्या कह सकते हैं, समूह या संरूपण कह सकते हैं। इस पद का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था, वी एन हाउर्थ ने सन उन्नीस सौ उनतीस में किया था, ठीक है। इसका यूज आप इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो वी एन हाउर्थ ने उन्नीस सौ उनतीस में किया था, तो इसको आपको अच्छे से याद कर लेना है। अब आपको क्वेश्चन इस तरह से आ सकता है कि discuss about conformation four of Decalins and discuss conformation cis and trans Decalins, ठीक है। तो आपको इस तरह से क्वेश्चन दे सकता है, तो आपको इसका आंसर यही लिखना है, ठीक है। सबसे पहले कोई भी कॉन्फर्मेशन का अगर आपको कोई टॉपिक आता है, कॉन्फर्मेशन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आएगा आपको, तो आपको सबसे पहले इसको इस तरह से आपको जो है इसका इंट्रोडक्शन देना पड़ेगा, ठीक है। जो होता है, मैंने आपको वही वीडियो में बताया है कि आपका जो मेथड है लिखने का वो एकदम फिक्स होना चाहिए, ठीक है। एक, एक अच्छे से आपको इंट्रोडक्शन है आपके पास, सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन दीजिए, फिर डेफिनेशन है तो डेफिनेशन दीजिए, और उसके बाद में फिर आप जो है अपना आंसर जो भी आपको लिखना है यहाँ पे वो आप लिख सकते हैं, ठीक है।
तो चलिए आगे देखते हैं। तो क्या करें, कंफर्मेशन ऑफ Decalins का जो टॉपिक है तो ये होता क्या है, तो क्या करेगा, साइक्लोहेक्सेन की तरह है Decalin के छः मेंबर रिंग्स चेन फॉर्म में सबसे अधिक स्टेबल होने की उम्मीद है। यहाँ पे कह रहे हैं कि जो Decalins के छः मेंबर्स होते हैं वो रिंग या चेन के फॉर्म में होते हैं, ठीक है, जो क्या होते हैं सबसे अधिक स्टेबल होते हैं। हालांकि दो संभावित तरीके हैं जिनमें दो चेन से जोड़ा जा सकता है, चित्र से स्पष्ट है। अब आगे का जो चित्र दिया गया है उसे देखेंगे हम। तो क्या कह रहा है, रिंग जंक्शन हाइड्रोजन या तो मॉलिक्यूल के एक तरफ ही सिस Decalin या ऑपोजिट साइड ट्रांस Decalin पर हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे जो है क्या हो, दो प्रकार के Decalins के बारे में बात कही गई है, ठीक है। जब दो वलय यानी दो रिंग के भूमध्य रेखीय इक्वेटोरियल प्रकार यानी टाइस के बॉन्ड के मध्य से जुड़ते हैं तो आगे देखते हैं ट्रांस Decalin रिजल्ट मिलता है, जबकि एक अक्षीय भूमध्य रेखिका यानी एक्सिस इक्वेटोरियल यूनिक सिस Decalins देता है। दोनों आइसोसर्म में स्पष्ट है कि दो, दो के कैल M mole minus one cis isomer की तुलना में ट्रांस इसोमर अधिक है। इसकी मुकाबले में क्या जो सिस Decalins के मुकाबले में जो ट्रांस Decalin होता है वो बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है, ठीक है, इसमें ये कहा गया है। और क्या कह रहा है कि जो सिस Decalin जो मान लीजिए जब एक एक्सिस भूमध्य रेखीय जो होता है, मैंने एक्सिस इक्वेटोरियल जो होता है, एक्सिस इक्वेटोरियल होगा तो वो क्या होगा, सिस Decalins देगा, ठीक है। और दोनों आइसोमर्स चित्र से स्पष्ट है कि जो सिस इसोमर की तुलना में जो होता है, जो ट्रांस Decalins होता है वो क्या होगा, अधिक स्टेबल होगा, ठीक है। आप जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये जो आपके जो डायग्राम है इसको आपको एग्जाम में अच्छे से लिख कर आना है, ठीक है। यहाँ पर कोई भी चेंजेस नहीं होने चाहिए, आपको अच्छे से रट के जाना है इसको, ठीक है। और I hope कि यहाँ पे आपको नोट्स जरूर पसंद आए होंगे। सो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और साथ ही अगर आपको कोई टॉपिक चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है। और MSc first sem के नोट्स अगर आपको परचेस करने हैं तो आप मुझे व्हाट्सएप में मैसेज कर दीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर शेयर कर दूंगी। Thank you.